सामसद हर को मुख्य जिम्बेवारी कानून बनावनी भायपनी गयर सरकारी विदेक आउन थालेको उनान सत्तरी वर्ष सम्म जम्मा तीनोटा विदेक मात्रा कानुन बन्न सफल भाय काचन। समसत सचिवालाई का अनुसार ततकालीन राष्टिय सभाका सदस्य हरू मैस आचारीले 2023 सालमा प्रस्तुद गरीको मानवदिकार विदेक। डॉक्टर संकर प्रसाद उप्रेतिले 2022 सालमा प्रस्तुद गरीको नेपाल स्वास्ते वेवसाई परिशाद विदेक र सुभास्चंद्र निंगांगले 2023 सालमा प्रस्तुद गरीको कानुनी सहायता समंदी विदेक मात्रा कानुन बन्न सफल भाय काचन। सरकार का तर्फवाटण नभई सामशध हरूले एकल वास्शामोहिक पहल मल्याउने विदेक लाइ गर सरकारी विदेक भन्ने गरीं छा। एस्ता विदेक प्रस्तुत गर्ने प्रक्रिया की ही फरक भाय पनी सरकारी विदेक जस्तेई समसद देखी समिती सम्म छलफल गर्नुपरने बेवस्ता रहे कुछ समसत सचिवालाई का अनुशा नेपाल मा 2001 साल मा पहिलो पटक नेपाल विभा बिल का नाम मा गयर सरकारी विदेक प्रस्तुद गरियेकु थियो प्रजातंत्र पुनर स्थापना पसी गयर सरकारी विदेक दर्ता कुख्रम बढ़ेकु छ 2048 साल एता 45 ओटा गर सरकारी विदेक दर्ता भाय काचन ठूलो संख्यमा विदेक दर्ता भाय पनी विदेक प्रस्तुद गरने सामसत्धर को निश्क्रियेता र बहुमत नपुगदा विदेक कानुन बन्न नसकेको समसत सचिवालाई को भनाईचा समसत्को बहुमत बाटा सरकार गठन हुने तथा विदेक खरूपने समसत्को बहुमत बाटा मात्रे पारित हुने समयधानिक प्यवस्था के कारण सामानने तया सरकार का तरफा बाटा पेश करीने विदेक खरूले मात्रे कानुने रूप प्राप्त गरने गरी का सन। सम्षत मां मैजोरीटी अथा बहुमत रायको पच्छेले सरकार बनाऊचा बहुमत ले एदी त्यो विशे लाई सम्षत मां इंट्रोडूच गराऊना चाहे को हो कानुनरूप अंत्रन गरना चाहे को हो भने त्यो विशे ले एक सरकारी विशे शोरूप मां उधर आएछा तर त्यास बहुमत ले लियाऊने विशे चाहें सम्षत मां आफेमा अल्पमत मां परने अबस्ता आएछा और चाली शाल देखें इसी चुछन लाई है अल्के ती अबस्ताला आवेले बेशलेशन करदाखेरी कस्तो देखेंचा वन्दा उधार रहे काचन केमरा मां सीव पंगेनी के साथ सलुजदा